हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है दिव्या वर्मा एंड आप सभी लोग हैं मेरे साथ इंडिया के बेस्ट स्टडी चैनल पर, जिसका नाम है Smart Study 101। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं BA 1st YEAR की Hindi Literature के बारे में, ठीक है। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कबीर का जीवन परिचय। और दोस्तों, वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक कमेंट शेयर वेयर कर दिया करिए। कहाँ रहते हैं इस टाइम आप सभी लोग, कमेंट भी करिए, क्योंकि कमेंट से पता चलता है कि कौन-कौन से लोग वीडियो को देखते हैं मेरी। चलिए दोस्तों, टाइम को वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पढ़ते हैं कबीर का जीवन परिचय। BA 1st YEAR semester 1 paper 2 और सब्जेक्ट है आपका Hindi Literature या फिर हिन्दी साहित्य। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कबीर का जीवन परिचय। आपकी परीक्षा में कबीर से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आता है, बस आप ये वीडियो लास्ट तक देख लीजिए, आप सारे क्वेश्चंस बहुत अच्छे से बहुत आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट दिए हुए हैं जिनके आधार पर हम लोग कबीर का जीवन परिचय पढ़ने वाले हैं। चलिए देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट है जन्म व जन्म स्थान। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कबीर का जन्म कौन से स्थान पर हुआ और किस सन में हुआ। फिर अगला पॉइंट है शिक्षा दीक्षा, यानी कि कबीर ने शिक्षा कैसे प्राप्त की, कौन इनके गुरु थे। और फिर तीसरा पॉइंट है वैवाहिक जीवन, यानी कि कबीर का विवाह किससे हुआ। और फिर अगला पॉइंट है देहावसान, यानी कि कबीर की मृत्यु कब हुई। और फिर अगला पॉइंट है भाषा, यानी कि कबीर की भाषा कौन सी थी, ठीक है। और फिर अगला पॉइंट है रचनाएं, यानी कि कबीर ने कौन-कौन सी रचनाएं की, कौन-कौन सी इनकी रचनाएं थी। और फिर लास्ट में हम लोग पढ़ेंगे कबीर का व्यक्तित्व, यानी कि कबीर का व्यक्तित्व कैसा था। चलिए आगे देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे जन्म व जन्म स्थान। चलिए देखते हैं। भारत के महान संत और आध्यात्मिक कवि कबीरदास का जन्म वर्ष 1440 में हुआ था। इस्लाम के अनुसार कबीर का अर्थ महान होता है। इस बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि उनके असली माता-पिता कौन थे। देखिए, कबीरदास का जन्म हुआ था 1440 में। ये सन आपको अलग-अलग पुस्तकों में अलग-अलग देखने को मिलेगा। जिस पुस्तक से मैंने पढ़ा था उसमें 1440 दिया हुआ था। और इस्लाम के अनुसार कबीर शब्द जो है इसका अर्थ होता है महान, ठीक है। कबीर के असली माता-पिता कौन थे इस बारे में कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है, ठीक है। केवल बहुत सारे विद्वानों ने इसका अनुमान लगाया है, लेकिन असली माता-पिता इनके कौन थे इस बारे में ठोस सबूत नहीं मिला है। चलिए आगे देखते हैं। भारत के हिन्दी साहित्य के महान व्यक्ति कबीर के जन्म को लेकर अनेक मतभेद हैं। कुछ लोगों का मानना है कि कबीर का जन्म विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। ब्राह्मणी ने समाज में बदनामी के डर से बालक कबीर को लहर तारा तालाब के पास में फेंक दिया था। देखिए, यहाँ पर बहुत सारे विद्वान इनके जन्म को लेकर बहुत सारी अलग-अलग अपनी धारणाएं मानते हैं। देखिए, कुछ विद्वानों का मानना है कि कबीर का जन्म एक विधवा ब्राह्मणी से हुआ था और ब्राह्मणी ने समाज में बदनामी के डर से कबीर को लहर तारा तालाब के पास में फेंक दिया था या फिर छोड़ दिया था।
कुछ लोगों का मानना है कि कबीर के माता-पिता नीरू और नीमा थे, तो कुछ लोग कहते हैं कि उन्होंने केवल उनका पालन पोषण ही किया था, उनको यह बच्चा लहरतारा तालाब के पास में मिला था। ठीक है, नीरू और नीमा नामक एक दंपति जुलाहा था, यानी कि दोनों पति पत्नी थे और जुलाहा एक जाति होती है। ठीक है, तो इन दोनों लोगों को कबीर जो हैं वो लहरतारा तालाब के पास में मिले थे और इन्होंने कबीर का पालन पोषण किया। ठीक है, और कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि जो कबीर के माता-पिता असली माता-पिता हैं वो नीरू और नीमा ही हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। वहीं कबीर को मानने वाली दूसरी धारा का मानना है कि कबीर लहरतारा तालाब में कमल के फूल पर बाल रूप में प्रकट हुए थे और वे अवतारी पुरुष थे। देखिए, इस बात से मैं तो एग्री नहीं करती हूँ, क्योंकि किसी बच्चे का जब जन्म होता है तो जन्म के लिए माता-पिता का होना तो अनिवार्य है। अब ऐसे कमल के फूल से कोई कैसे निकल सकता है यार। देखिए, आप लोगों का जो मानना है आप मान सकते हैं, क्योंकि बुक्स में आपको यही पढ़ने को मिलता है तो आप यही पढ़ेंगे और यही जाके एग्जाम्स में लिखेंगे, क्योंकि अब हम अलग से थोड़ी ना कुछ बनाने लगेंगे। और देखिए, हाँ, ये एक बात सही है कि कबीर एक बहुत नेक दिल इंसान थे और एक अवतारी पुरुष थे, एक महापुरुष थे। और जो इस महापुरुष टाइप के जो लोग होते हैं इनके बारे में ऐसी अनबिलीवेबल बातें होती रहती हैं जिन बातों पर विश्वास ना किया जा सके। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फिलहाल आप दोनों पॉइंट्स लिख सकते हैं, जो पहले विधवा ब्राह्मणी वाला पढ़ा था आप वो भी लिख सकते हैं, और जो कमल के फूल वाली बात है आप ये भी लिख सकते हैं। ठीक है, दोनों पॉइंट आप अपनी जो आपके एग्जाम्स होंगे उसमें आप लिख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। कबीर के जन्म स्थान के संबंध में कई मत प्रचलित हैं। कबीर का जन्म किस स्थान पर हुआ इससे संबंधित भी कई मत हैं। ठीक है, कुछ लोग मगहर मानते हैं, कुछ लोग आजमगढ़ मानते हैं, कुछ लोग काशी मानते हैं। चलिए देख लेते हैं वन बाय वन करके सारे। तो पहला पॉइंट है यहाँ पर मगहर। गुरु ग्रंथ साहिब के एक पद में इनका जन्म मगहर प्रस्तुत हुआ है। देखिए यहाँ पर एक पंक्ति भी दी हुई है, पहले दर्शन मगहर पाइयो पुण्य काशी बसे आए। ठीक है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि पहले इन्होंने मगहर में दर्शन दिया और पुनः ये काशी में जाकर बस गए। ठीक है, ऐसा गुरु ग्रंथ साहिब में लिखा हुआ है। और फिर नेक्स्ट पॉइंट है आजमगढ़। इसका उल्लेख बनारस डिस्ट्रिक्ट गजेटियर में किया गया है। ठीक है, और अगला पॉइंट है काशी। इसका जन्म, इनका जन्म काशी मानने के पक्ष में तीन मत हैं। ठीक है, इनका जन्म यानी कि कबीरदास का जन्म काशी में हुआ था, ऐसा मानने के पक्ष में तीन मत हैं। पहला मत है कबीर ने अपनी वाणियों में खुद को काशी का जुलाहा कहा है। यहाँ पर देखिए कबीर की एक पंक्ति दी हुई है, तू ब्राह्मण मैं काशी का जुलाहा, चिन्ह न मोर गियाना, तै सब मांगे भूपत राजा, मोरे राम धियाना।
देखिए यहाँ पर तू ब्राह्मण मैं काशी का जुलाहा, कबीर ने खुद को काशी का जुलाहा माना है, इसलिए जो बहुत सारे लोग हैं वो कबीर का जन्म काशी में मानते हैं। और दोस्तों ये जो पंक्तियाँ होती हैं इनको आप याद कर लीजिए, ठीक है। आप जब अपनी कॉपी में ये पंक्तियाँ लिखेंगे तो एग्जामिनर इससे बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है, ठीक है, और आपको अच्छे नंबर मिलने के चांसेस रहेंगे, ठीक है। एक दो पंक्तियाँ आप याद कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और याद करना तो पड़ेगा, आप जब आप अच्छे नंबर लेना चाहेंगे तो कुछ तो करना पड़ेगा, दूसरों से हट के जब आप काम करेंगे तभी तो आप आगे निकलेंगे। चलिए आगे देखते हैं। और यहाँ पर दूसरा पॉइंट है, अनंत दास ने कबीर परिचय में कबीर को काशी का जुलाहा कहा है। और तीसरा पॉइंट है यहाँ पर, जनश्रुतियाँ कबीर को काशी में आविर्भूत मानती हैं। जनश्रुतियों का एक संग्रह कबीर कसौटी है। इसमें कबीर दास के काशी में 120 वर्ष रहने के बाद मगहर जाने का उल्लेख किया हुआ है, ठीक है। जनश्रुतियों का मानना है कि कबीर का जन्म काशी में ही हुआ था, ठीक है। और जनश्रुतियों का एक संग्रह है कबीर कसौटी, जिसमें दिया हुआ है कबीर 120 वर्ष काशी में रहे, उसके बाद में फिर ये मगहर चले गए। चलिए आगे देखते हैं शिक्षा दीक्षा। तो पढ़ते हैं कबीर की शिक्षा कैसे हुई थी। कबीर पढ़े लिखे नहीं थे, उन्होंने स्वीकार किया है, मस कागज छुओ नहीं, कलम गही नहीं हाथ। यानी कि कबीरदास जी कहते हैं मैंने कभी कागज़ को छुआ तक नहीं और कलम को भी मैंने अपने हाथ से नहीं पकड़ा, ठीक है। उन्होंने स्वयं अपने हाथों से कुछ नहीं लिखा, वह अपनी संत मंडली में प्रवचन करते रहे और उनके शिष्यों ने उन प्रवचनों को लिखा। देखिए ऐसा कहा जाता है कि कबीरदास जी पढ़े लिखे नहीं थे, क्योंकि ये जो उनकी पंक्ति है इसके माध्यम से एकदम क्लियर होता है कि कबीरदास पढ़े लिखे नहीं थे। और इस पंक्ति को आप लोग याद कर लीजिएगा, एग्जाम्स में लिखने के काम आएगी, ठीक है। कबीरदास जी क्या करते थे, इनकी जो संत मंडली होती थी उसमें ये प्रवचन दिया करते थे और इनके जो शिष्य थे उन्हीं प्रवचनों को लिख लेते थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कबीरदास के गुरु का नाम रामानंद था। कबीरदास जी के गुरु कौन थे? रामानंद, ठीक है। और रामानंद इनके गुरु कैसे बने, इस बारे में भी एक छोटी सी कहानी है, चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ, इंटरेस्टिंग कहानी है। तो ऐसा होता है, कबीरदास जी रामानंद के पास में शिक्षा लेने जाते हैं, तो रामानंद जी इनको शिक्षा देने से मना कर देते हैं, क्योंकि कबीरदास जो हैं वो एक निम्न जाति के थे, ठीक है। ये जुलाहा जाति के थे, तो उस समय समय ऐसा माना जाता था कि जो निम्न जाति के लोग होते हैं उनको शिक्षा पे अधिकार नहीं होता है। देखिए तब लोग शिक्षा के लिए कितना परेशान रहते थे। अब कबीरदास जी शिक्षा लेने जाते हैं और उनको शिक्षा नहीं मिल पाती है, लेकिन अब क्या है, बच्चों को पीछे से ठोंक ठोक के पढ़ाया जाता है, लेकिन फिर भी वो नहीं पढ़ते हैं। तो आप लोग पढ़ा करिए, ठीक है। तो ये जो रामानंद जी हैं इनको शिक्षा नहीं देते हैं और कबीरदास जी वापस आ जाते हैं। फिर क्या होता है, रामानंद जी गंगा घाट पर स्नान करने जाते हैं, ठीक है, और कबीरदास जी पहले से वहाँ पर पहुँच जाते हैं और गंगा घाट की जो सीढ़ियाँ होती हैं उन पर जाकर ये लेट जाते हैं। तो जब रामानंद जी स्नान करने आते हैं और उनका पैर कबीर के ऊपर पड़ जाता है तो रामानंद जी के मुंह से निकलता है राम, ठीक है। और गुरु के मुख से निकले राम शब्द को ही ये अपना सब कुछ मान लेते हैं और राम नाम का गुणगान करने लगते हैं, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं। वैवाहिक जीवन। कबीर का विवाह लोई नामक कन्या से हुआ था। कबीर को कमाल और कमाली नाम की दो संतानें भी हुई, ठीक है। कबीर का विवाह किससे हुआ था? लोई नामक एक कन्या से हुआ था और कबीर के दो संतानें हुई। इनके पुत्र का नाम कमाल था और पुत्री का नाम कमाली था। दोस्तों, मैंने कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट किया था जिसमें मैंने क्वेश्चन डाला था कि कबीर की पत्नी का क्या नाम है। वहाँ पर मैंने यही तीन ऑप्शन रखे थे, लोई, कमाल, कमाली और एक शायद ऑप्शन कोई और था जो मुझे याद नहीं है। तो वहाँ पर एक बालक ने कमेंट किया कि मैम आपने, आपका क्वेश्चन गलत है, आपने पहले वाले को सत्तर परसेंट दिया है, बाकी सबको तीस परसेंट दिया है। तो यार मैं आप लोगों को ये बताना चाह रही हूँ कि वो जो वोटिंग होती है वो मैं नहीं करती हूँ, आप लोग ही करते हैं। आप लोग जब गलत आंसर पे वोटिंग करेंगे तो उसका परसेंटेज ज़्यादा तो हो ही जाएगा, ठीक है। तो वो वोटिंग मैं नहीं करती हूँ, उसको ऐसा डाउट लग रहा होगा। चलिए कोई बात नहीं, हो जाता है। आगे देखते हैं कबीरदास की मृत्यु। कबीरदास की मृत्यु कब हुई थी, चलिए पढ़ते हैं। प्राचीन मान्यता है कि जो काशी में अपने प्राण त्यागता है उसको स्वर्ग की प्राप्ति होती है और मगहर में जिसकी मृत्यु होती है उसे नरक मिलता है। इस रूढ़िवादी धारणा को तोड़ने के उद्देश्य से संत कबीर अपने अंतिम दिनों में मगहर चले गए। देखिए, कबीर के समय में एक ऐसी धारणा प्रचलित थी कि जो काशी में मरता है उसको स्वर्ग की प्राप्ति होती है और जो मगहर में मरता है उसको नरक की प्राप्ति होती है। तो इस रूढ़िवादी विचारधारा को तोड़ने के उद्देश्य से कबीर अपने अंतिम दिनों में मगहर चले जाते हैं, ठीक है। और वो ऐसा संदेश देते हैं समाज को कि ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। आप मगहर में प्राण त्यागें या काशी में, लेकिन ये स्वर्ग नरक का जो सिस्टम है ये कुछ नहीं होता है, ठीक है। और मैं भी इस रूढ़िवादी विचारधारा को नहीं मानती हूँ, जो इस टाइम समाज में बहुत सारी रूढ़िवादी विचारधाराएं प्रचलित हैं। मैं किसी भी धारणा को नहीं मानती हूँ। जो मानता है वो भी कमेंट करके बताएगा, जो नहीं मानता है वो भी बताएगा। चलिए आगे देखते हैं। कबीरदास जी की मृत्यु सन 1518 ईस्वी विक्रमी संवत 1575 मगहर उत्तर प्रदेश में भारत में हुई थी। कबीरदास जी की मृत्यु हुई थी 1518 में। अगर आप संवत लिखना चाहें तो विक्रमी संवत 1575 मगहर में, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर बहुत सारे लोगों को पता होगा कि संवत और सन क्या होता है और बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। तो जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं बता देती हूँ।
सन और संवत के बीच में 57 इयर्स का डिफरेंस होता है, ठीक है। जो संवत होता है वो 57 इयर्स आगे चलता है और जो सन होता है वो 57 इयर्स पीछे चलता है। यानी कि जब आप संवत में, सॉरी, जब आप सन में 57 को ऐड कर देंगे तब संवत निकल आएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए 1518 दिया हुआ है, इसमें आप सत्तावन को ऐड करिए तो कितना आ जाएगा, 1575, ठीक है। तो यही सन और संवत के बीच में डिफरेंस होता है। चलिए आगे देखते हैं। भाषा, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कबीर को भाषा का डिक्टेटर कहा है, ठीक है। इस पॉइंट को आप लोग याद कर लीजिए कि कबीर को भाषा का डिक्टेटर किसने कहा है, तो इसका राइट आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी, ठीक है। कबीरदास ने बोलचाल की ही भाषा का प्रयोग किया है। भाषा पर कबीर का जबरदस्त अधिकार था, वे वाणी के डिक्टेटर थे। देखिए कबीरदास जी की जो वाणियाँ थीं उनमें कबीरदास जी ने सामान्य बोलचाल की भाषा का ही प्रयोग किया है, ठीक है। क्योंकि इनका मानना ये था कि जो भाषा आप बोल रहे हैं वो सामने वाले को समझ में भी तो आना चाहिए, वरना आपका जो भाषण है वो देने का फिर मतलब ही क्या है जब लोग आपकी भाषा को समझ ही नहीं पाएंगे, ठीक है। तो इनकी जो वाणियाँ हैं उनमें बहुत सारी भाषाओं का मिश्रण मिलता है, इसीलिए इनकी भाषा को पंचमेल खिचड़ी या सदुकड़ी भाषा भी कहा जाता है, जो आप आगे पढ़ेंगे। चलिए आगे देखते हैं। कबीर की रचनाओं में अनेक भाषाओं के शब्द मिलते हैं, जैसे अरबी, फारसी, पंजाबी, बुंदेली, बुंदेलखंडी, ब्रजभाषा, खड़ी बोली आदि के शब्द मिलते हैं। इसीलिए इनकी भाषा को पंचमेल खिचड़ी या सदुकड़ी भाषा कहा जाता है, ठीक है। स्थानीय लोग जिन भाषाओं को बोलते थे, जिन भाषाओं को समझते थे, उसी भाषा में कबीर ने अपनी वाणियाँ दी हैं, ठीक है, या फिर अपने उद्देश्य दिए हैं ताकि लोग अच्छे से उनके उद्देश्य समझ पाएँ, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर की भाषा को सदुकड़ी भाषा कहा है। सदुकड़ी का मतलब राजस्थानी पंजाबी मिश्रित खड़ी बोली है, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर की भाषा को सदुकड़ी भाषा कहा है। इस पॉइंट को आप लोग याद कर लीजिएगा। और सदुकड़ी का मतलब होता है राजस्थानी और पंजाबी मिश्रित खड़ी बोली। चलिए आगे देखते हैं कबीर की रचनाएं। अब हम लोग कबीर की रचनाओं के बारे में पढ़ेंगे। कबीर के एक प्रमुख शिष्य धर्मदास ने कबीर की रचनाओं को संग्रहित करके बीजक नाम दिया। कबीर की जो रचनाएं थी उनको संग्रहित करके बीजक नामक ग्रंथ में एकत्रित किया या फिर संग्रहित किया। डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने इनकी समस्त रचनाओं को संग्रहित करके कबीर ग्रंथावली नाम से संपादित किया, ठीक है। तो बीजक और कबीर ग्रंथावली में कबीर की रचनाएं वही हैं, बस नाम केवल अलग-अलग हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कबीर की समस्त रचनाओं में तीन रूप मिलते हैं। कबीर की जितनी भी रचनाएं हैं उनमें आपको केवल तीन रूप ही देखने को मिलते हैं। वो कौन-कौन से रूप हैं, चलिए देख लेते हैं। तो पहला है साखी। साखी में दोहा छंद जो है वो प्रकट किया गया है, ठीक है। यानी कि साखी जो है वो दोहा छंद में प्रकट की गई है और साखी में कबीर के साक्षात अनुभव विख्यात हैं। इन साखियों में कबीर की भक्ति भावना, आत्मज्ञान, सहज कल्याण की भावना, सदाचार संबंधी विचार आदि व्यक्त हुए हैं, ठीक है। चलिए, और दूसरी रचना इनकी है शबद। शबद की रचना पदों के रूप में की गई है। ये गेय पद हैं जो गंभीरता युक्त हैं। और तीसरी है रमैनी। रमैनी चौपाई छंद में है। इसमें कबीर की रहस्य भावना और दार्शनिक विचार व्यक्त हुए हैं, ठीक है। तो जो कबीर की रचनाएं हैं वो आपको तीन रूपों में मिलती हैं। पहली कौन सी है? पहली है साखी, ठीक है। साखी दोहा छंद में प्रकट की गई है। और फिर है शबद। शबद में आपको जो है वो रचना के पद मिलेंगे, ठीक है। और फिर तीसरी है रमैनी, जिसमें चौपाई छंदों का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो यही तीन कबीर की रचनाएं हैं। चलिए आगे देखते हैं कबीर का व्यक्तित्व। अब हम लोग पढ़ेंगे कबीर के व्यक्तित्व के बारे में। कबीर का व्यक्तित्व कैसा था, चलिए देखते हैं। महात्मा कबीर परम संतोषी, उदार, निर्भीक, सत्यवादी, अहिंसा, प्रेम और सत्य के समर्थक, बाह्य आडंबर विरोधी तथा क्रांतिकारी व समाज सुधारक थे। जो महात्मा कबीर हैं वो परम संतोषी और दिल के उदार, अहिंसा, प्रेम और सत्य के समर्थक, बाह्य आडंबर विरोधी, क्रांतिकारी और एक समाज सुधारक थे। कबीर को शांति में जीवन प्रिय था और वे अहिंसा, सत्य, सदाचार आदि गुणों के प्रशंसक थे। चलिए आगे देखते हैं। अपनी सरलता, साधु स्वभाव तथा संत प्रवृत्ति के कारण आज विदेशों में भी उनका समादर हो रहा है। यानी कि विदेशों में भी संत कबीर का बहुत ज़्यादा आदर सम्मान होता है। चलिए आगे देखते हैं। रूढ़िवाद और पाखंडवाद के घोर विरोधी कबीर, ठीक है। इस तरीके से आपको QUESTION PAPER में दिया जा सकता है, ठीक है। चलिए ये भी देख लेते हैं। कबीर के समय में पाखंड और रूढ़िवाद अपने चरम पर था और कबीर ने इसका खुलकर विरोध किया था। कबीर का मानना था कि मस्जिद में नमाज पढ़ना, माला जपना, मूर्ति पूजा और तिलक करना तथा उपवास रखना एक प्रकार का पाखंड है। कबीर ने अपने साहित्य में इस प्रकार के पाखंड का खुलकर विरोध किया है। देखिए, कबीर का मानना था कि आप ईश्वर की आराधना करना चाहते हैं तो मन से करिए, ठीक है, मन से करिए। पूजा पाठ करना, मंदिर जाना, उपवास रखना, ये सब एक प्रकार का पाखंड है, ढोंग है, ठीक है। कबीर मूर्ति पूजा के विरोधी थे। कबीरदास जी bhaktikaal की निर्गुण काव्यधारा की ज्ञानाश्रयी शाखा से संबंधित हैं, ठीक है। ये ईश्वर के साकार रूप को नहीं मानते थे। इनका मानना था कि ईश्वर जो है वो निराकार है, उसका कोई भी आकार या रूप नहीं होता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो आज के लिए बस यहीं तक था। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और दोस्तों फिर मिलते हैं ऐसे ही किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।